Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में जो रीट भर्ती परीक्षाएं अभी आयोजित की गई है, जिसके पेपर हैं वो आ चुके हैं और 24 जुलाई दोस्तों फर्स्ट पारी यानी कि प्रथम पारी के अंदर जो पेपर लगा है उस पेपर की दोस्तों आज मैं आपको बिल्कुल शुद्ध आंसर की है वो बताने वाला हूं, बिल्कुल ऑथेंटिक आंसर की है। और दोस्तों आप अपना स्कोर है वो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखिए फर्स्ट शिफ्ट में आपको सबसे पहले बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के 30 प्रश्न, उसके बाद में भाषा फर्स्ट हिंदी के 30 प्रश्न और भाषा सेकंड संस्कृत के 30 प्रश्न, ठीक है। यहाँ तक तो आप गणित और विज्ञान वाले भी देख सकते हैं। और उसके बाद में मैं सामाजिक अध्ययन के 60 प्रश्न है वो यहाँ पर आपको करवाऊंगा। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले अपन 24 तारीख का जो प्रथम पारी में जो पेपर लगा है उसमें देखिए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के सबसे पहले अपन 30 प्रश्न देखेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे पहला प्रश्न देखिए, विकास के नियम के रूप में कौन सा कथन सत्य नहीं है? विकास के नियम के रूप में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विकास के लिए प्रत्येक अवस्था समान रूप से महत्वपूर्ण है। विकास के लिए प्रत्येक अवस्था समान रूप से महत्वपूर्ण है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सेकंड नंबर का प्रश्न है, देखिए नैतिक विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? दोस्तों ये सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा, ये नैतिक विकास का सिद्धांत है ये प्रतिपादित किया गया। ये यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। तीन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए व्यवसाय चयन में व्यक्तिगत भिन्नताओं को निम्न द्वारा समझाया जाता है। व्यवसाय चयन में व्यक्तिगत भिन्नताओं को निम्न द्वारा समझाया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसके द्वारा? तो ये अभिक्षमता में अंतर के द्वारा समझाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, देखिए बाल विकास में वातावरण की भूमिका किसके द्वारा सबसे सही रूप में प्रतिबिंब होती है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों आदत निर्माण में, ठीक है। आदत निर्माण के द्वारा सबसे सही रूप में प्रतिबिंबित होती है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए बिल्कुल शुद्ध आंसर की है, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे देखिए व्यक्तित्व का शील गुण सिद्धांत किसने प्रतिपादित नहीं किया है? तो दोस्तों किसने प्रतिपादित नहीं किया है? तो ये नहीं किया है दोस्तों पॉल कोस्टा व रॉबर्ट मेकरे के द्वारा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेकरे के द्वारा, तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर का प्रश्न है, कौन सा व्यक्तित्व परीक्षण नैदानिक निदान के लिए वैध है? तो दोस्तों वो है इसमें एम एम पी आई। कौन सा है? M M P I. तो इसमें राइट आंसर इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सात नंबर का प्रश्न है, रॉबर्ट जे स्टर्नबर्ग द्वारा बुद्धि का कौन सा सिद्धांत प्रस्तावित किया गया है? तो बुद्धि का कौन सा सिद्धांत प्रस्तावित किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा वो है त्रिआयामी सिद्धांत है। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, त्रिआयामी सिद्धांत है। आठ नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बुद्धि का निष्पत्ति परीक्षण है? तो कौन सा बुद्धि का निष्पत्ति परीक्षण है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भाटिया बैटरी। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, भाटिया बैटरी। नौ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, व्यक्तिगत भिन्नताओं की प्रकृति के लिए निम्न में से कौन सी अवधारणा सत्य नहीं है? तो कौन सी अवधारणा सत्य नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए अधिगम समानता की अवधारणा है वो दोस्तों इसमें सत्य नहीं है, बाकी तीनों सत्य हैं। यहाँ पर दोस्तों बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा के लिए कौन सा उपाय प्रासंगिक नहीं है? प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा के लिए कौन सा उपाय प्रासंगिक नहीं है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों उपचारात्मक अध्यापन। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उपचारात्मक अध्यापन। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, कौन सी विकृति अधिगम असमता का एक प्रकार है? कौन सी विकृति अधिगम असमता का एक प्रकार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें डिसलेक्सिया। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, डिसलेक्सिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, कुसमायोजन का कौन सा तत्व विशेष रूप से निर्णय लेने से संबंधित है? कुसमायोजन का कौन सा तत्व विशेष रूप से निर्णय लेने से संबंधित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें द्वंद्व। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, द्वंद्व। तेरह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, जेपी गिलफर्ड के अनुसार सर्जनात्मक बालकों की विशेषता कौन सी नहीं है? बताइए कौन सी विशेषता नहीं है सर्जनात्मक बालकों की विशेषता? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चिंतन में समानुभूति, ये विशेषता नहीं है दोस्तों। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर ट्राइसोमी 21 को कहा जा, कहा जाता है। ट्राइसोमी 21 को दोस्तों डाउन संलक्षण यानी कि डाउन सिंड्रोम कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। पंद्रह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से कौन सा थोर्नडाइक के सीखने के नियमों का हिस्सा नहीं है? निम्न में से कौन सा थोर्नडाइक के सीखने के नियमों का हिस्सा नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों साहचर्य का नियम। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, साहचर्य का नियम। सोलह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से कौन सा कक्षा में सीखने को प्रभावित करने वाला मनोवैज्ञानिक कारक है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वह है दोस्तों इसमें अभिप्रेरणात्मक एवं स्वेगात्मक अवस्था। सी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
सत्रह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अधिगम का अंतर्दृष्टि सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो दोस्तों किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वोल्फगेनन कोलर के द्वारा। राइट आंसर हो जाएगा इसमें दोस्तों ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 18 नंबर का प्रश्न है, अधिगम के समस्या समाधान उपागम का अंतिम चरण कौन सा है? तो दोस्तों अंतिम चरण है वो है निष्पादन का सत्यापन। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर निष्पादन का सत्यापन। आगे देखिए उन्नीस नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर इसमें देखिए समायोजन के लिए एक युक्ति के रूप में रक्षात्मक युक्तियों के प्रयोग को मौलिक रूप से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो दोस्तों किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? ये दोस्तों कार्ल रोजर्स के द्वारा ये प्रस्तावित यानी कि प्रस्तुत किया गया था। यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए बीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा बाह्य अभिप्रेरण का उदाहरण है? तो दोस्तों कौन सा बाह्य अभिप्रेरण का उदाहरण है? तो यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है पुरस्कार। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पुरस्कार इसका राइट आंसर। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें इक्कीस नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए निम्न में से कौन सा शिक्षण के स्तरों के आधार पर शिक्षण का प्रकार नहीं है? तो दोस्तों बताइए कौन सा प्रकार नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रदर्शन स्तर। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, प्रदर्शन स्तर, यह आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे बाईस नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर देखिए ड्वाइट डब्ल्यू एलन के द्वारा कौन सी शिक्षण अधिगम विधि प्रस्तुत की गई? तो दोस्तों कौन सी शिक्षण अधिगम विधि प्रस्तुत की गई, इसका राइट आंसर हो जाएगा वह है दोस्तों अपना इसमें सूक्ष्म शिक्षण। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे तेईस नंबर का प्रश्न है, देखिए अभिप्रेरणात्मक चक्र के तीन महत्वपूर्ण घटक कौन से हैं? दोस्तों तीन महत्वपूर्ण घटक हैं वो कौन से हैं? राइट आंसर हो जाएगा आवश्यकता, अंतर्नोद तथा प्रोत्साहन है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। यह आपको इसमें क्या करना है, याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे इसमें अपन 24 नंबर का प्रश्न यहाँ पे देख रहे हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख उद्देश्य है। बताइए क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख उद्देश्य है वो कौन सा है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें नैदानिक। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नैदानिक। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे 25 नंबर का प्रश्न है, उपलब्धि परीक्षण के निर्माण के लिए निम्न में से कौन सा आ, सत्य नहीं है? तो दोस्तों कौन सा इसमें सत्य नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मूल्यांकन है ये सत्य नहीं है, इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 26 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा को किस वर्ष में प्रस्तावित किया गया? तो दोस्तों बताइए कौन से वर्ष में प्रस्तावित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें 2005 में। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, 2005। 27 नंबर प्रश्न है, आकलन का कौन सा प्रकार शिक्षण अधिगम प्रक्रिया से संबंधित नहीं है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए यहाँ पर उपचारात्मक, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, उपचारात्मक। आगे देखिए 28 नंबर का प्रश्न है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से कौन सी अवधारणा संबंधित नहीं है? तो दोस्तों कौन सी अवधारणा संबंधित नहीं है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है आत्मसातकरण। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सॉरी आत्मसातकरण नहीं, अधिग्रहण, ठीक है, अधिग्रहण इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, बाकी तीनों इसमें सही है, ठीक है। आगे देखिए उनतीस नंबर का प्रश्न है, जीन्स का जोड़ा जो विशेष गुणसूत्र पर एक विशिष्ट स्थान पर विशिष्ट स्थान अधिग्रहित करता है तथा समान गुण को नियंत्रित करता है कहा जाता है। तो दोस्तों उसको क्या कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उसको एलील कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एलील। तो यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए तीस नंबर का प्रश्न है, सिगमंड फ्रायड द्वारा प्रतिपादित मनोलैंगिक विकास की अवस्था निम्न में से कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए इडिपस कॉम्प्लेक्स अवस्था। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इडिपस कॉम्प्लेक्स अवस्था। आगे देखिए यहाँ पर है दोस्तों अब अपन भाषा फर्स्ट है हिंदी से संबंधित तीस प्रश्न करेंगे, ठीक है दोस्तों, भाषा फर्स्ट हिंदी से संबंधित, ठीक है। एक बार फिर बता देता हूँ, 24 तारीख का जो प्रथम पारी का जो पेपर है वो मैं आपको यहाँ पे हल करवा रहा हूँ, ठीक है। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो दोस्तों एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए इसमें इकतीस नंबर का प्रश्न, देखिए रेखांकित अपेक्षा शब्द का अर्थ है, रेखांकित अपेक्षा शब्द का अर्थ है वो क्या है दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा आकांक्षा। यहाँ पर इसका राइट आंसर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आकांक्षा। आगे देखिए निम्नलिखित में से भूतकाल का सही उदाहरण है। दोस्तों भूतकाल का सही उदाहरण है तो ये इसमें देखिए पहले यह सुविधा उपलब्ध नहीं थी, पहले यह सुविधा उपलब्ध नहीं थी, ये दोस्तों भूतकाल का क्या है, सही उदाहरण है, ठीक है। यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग है। दोस्तों स्त्रीलिंग कौन सा है? स्त्रीलिंग दोस्तों इसमें देखिए चार शब्द दे रखे हैं, इसमें से जो कॉफी शब्द है, ठीक है, काफ़ी जो शब्द है काफ़ी, ठीक है, ये क्या है, ये स्त्रीलिंग शब्द है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर है, इस तकनीक का इस्तेमाल किया किया इस तकनीक का इस्तेमाल किया रेखांकित का बहुवचन में बहुवचन बदलने पर होगा। तो दोस्तों इस तकनीक इस तकनीक का बहुवचन क्या होगा? इसका हो जाएगा दोस्तों इन तकनीकों इन तकनीकों का तकनीकों हो जाएगा दोस्तों इसमें। इसका right answer C number option बिल्कुल सही। आगे देखिए निम्नलिखित में से शब्द का हिंदी मानक रूप है, तो वो हिंदी मानक रूप कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें तैयार, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, तैयार इसका राइट आंसर। आगे देखिए यहाँ पर 36 नंबर का प्रश्न है, सावन शब्द का हिंदी रूप है। दोस्तों सावन शब्द का हिंदी रूप है वो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा दोस्तों इसमें श्रावण, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, श्रावण इसका राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे तुम दौड़कर चलते हो रेखांकित पदबंध का उदाहरण है। तो दोस्तों तुम दौड़कर चलते हो रेखांकित पदबंध का उदाहरण है, तो वो कौन सा उदाहरण है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सर्वनाम का उदाहरण है दोस्तों, ठीक है। तुम यहाँ पर क्या है? सर्वनाम है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर ठीक न्याय करना अर्थ प्रकट करने वाला मुहावरा है। ठीक न्याय करना अर्थ प्रकट करने वाला मुहावरा है, तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों दूध का दूध पानी का पानी करना, ये दोस्तों ठीक न्याय करना ये मुहावरे का अर्थ है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर उनचालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए इसमें देखिए दोस्तों घरेलू शत्रु प्रबल होता है का अर्थ अभिव्यंजित करने वाली उचित लोकोक्ति है, तो वो कौन सी है? वो लोकोक्ति है दोस्तों घर का बेदी लंका डाए, यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए कलकत्ते को राजधानी बताओ, इस वाक्य में प्रयुक्त चिन्ह को क्या कहते हैं? बताइए इसमें दोस्तों कौन से चिन्ह का प्रयोग किया गया है? यहाँ पर दोस्तों देखिए प्रयुक्त चिन्ह को क्या कहते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसको दोस्तों कहते हैं प्रश्न चिन्ह, ठीक है। तो यहाँ पर इसका right answer C number option सही। आगे देखिए यहाँ पर इकतालीस नंबर का प्रश्न है, निम्न में से मातृभाषा, राष्ट्रीय जागरण और सांस्कृतिक पुनरुत्थान को जिस जिस शिक्षण विधि से बल मिलता है, बताइए जिस शिक्षण विधि से बल मिलता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है बेसिक शिक्षा, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बेसिक शिक्षा, ठीक है। आगे देखिए प्राथमिक स्तर के पश्चात पद्य और कविताओं का चयन करते समय ध्यान रखना चाहिए, तो दोस्तों किसका ध्यान रखना चाहिए? तो दोस्तों कविता की भाषा कक्षा स्तर के अनुकूल हो, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना चाहिए। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर तियालीस नंबर का प्रश्न है, देखिए विद्यार्थी विद्यार्थी सही ढंग से लिखे और उसके लेखन कौशल में निरंतर विकास हेतु आवश्यक है। विद्यार्थी सही ढंग से लिखे और उसके लेखन कौशल में निरंतर विकास हेतु आवश्यक है, तो वो क्या आवश्यक है? वो है दोस्तों अध्यापक विद्यार्थी लिपि शब्द और वाक्य रचना की अशुद्धियों को दूर करते रहें। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर चौवालीस नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए विद्यार्थी में पठन कौशल विकसित करने हेतु उचित उपाय है, तो वो उचित उपाय कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है पुस्तकालय से संदर्भित पुस्तकें लेने, पढ़ने और अधिगम आवश्यक सामग्री खोज का अवसर दिया जाए। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 45 नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से मातृभाषा हिंदी शिक्षण की समस्या है। तो दोस्तों हिंदी शिक्षण की समस्या क्या है? तो वो है दोस्तों वर्णों की अधिकता। ये दोस्तों हिंदी शिक्षण की समस्या है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर है, निम्न में से भाषा शिक्षण पद्धति में सर्वो सर्वोपरि स्थान है। तो दोस्तों ये सर्वोपरि स्थान है पाठ्य पुस्तक का, तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा पाठ्य पुस्तक का। ठीक है, आगे देखिए सैंतालीस नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए निम्न निम्नलिखित में से एक विशेष प्रकार का भाषा शिक्षण साधन है जिसका वर्तमान में विद्यालय शिक्षण में सर्वाधिक प्रयोग हेतु बल दिया जा रहा है। तो दोस्तों ये दिया जा रहा है प्रोजेक्टर का, ओवरहेड प्रोजेक्टर का इसमें सर्वाधिक अभी उपयोग किया जा रहा है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर 48 नंबर का प्रश्न है। यहाँ पर देखिए भाषा शिक्षण के द्वारा विद्यार्थियों के भाषाई ज्ञान एवं कौशल तथा उनकी रुचियों एवं अभिवृत्तियों में कितना विकास हुआ है, इसकी सापेक्षित जानकारी प्राप्त करने हेतु कौन से दो कार्य करने होते हैं? तो कौन से दो कार्य करने होते हैं? तो दोस्तों देखिए मापन और मापन द्वारा प्राप्त मापों की व्याख्या। ठीक है, यहाँ पर इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। 49 नंबर प्रश्न है, भाषा शिक्षण के क्षेत्र में मापन की सर्वाधिक प्रयोग में ली जाने वाली विधि का नाम है। तो वो है दोस्तों कौन सी विधि? वो विधि है दोस्तों कौन सी बताइए? तो वो है दोस्तों इसमें योग्यता विधि। कौन सी विधि है दोस्तों? योग्यता विधि। राइट आंसर इसमें सी नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, यदि विद्यार्थी कुसमायोजन से बचे रहें तो सॉरी, यदि विद्यार्थी कुसमायोजन से बच रहे हों, पढ़ने की ओर उनकी रुचि वृद्धि हो रही हो, उनके व्यवहार में ये परिवर्तन हो रहा है, तो निम्नलिखित शिक्षण कारगर समझना चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बताइए कौन सा? तो वो है क्रियात्मक अनुसंधान। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए आगे इक्यावन नंबर का प्रश्न है। इसमें देखिए रेखांकित दैनंदिनी शब्द रूप है। दोस्तों ये शब्द रूप है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए ये जो शब्द है ये स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। और इसमें देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, देखिए दैनंदिनी रूप है, ठीक है। इसमें दोस्तों बोनस अंक मिलेगा, ठीक है, इस प्रश्न के अंदर। आगे देखिए अनुकूल आ, का विलोम है, तो दोस्तों अनुकूल का विलोम क्या हो जाएगा, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों। अनुकूल का विलोम है वो दोस्तों प्रतिकूल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्रतिकूल। Right answer A number option सही। आगे देखिए चिंतन शब्द का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा दोस्तों, चिंतन शब्द का सही संधि विच्छेद है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों चिम प्लस तन, ठीक है। राइट आंसर इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अभिव्यक्ति सामासिक पद में समास निहित है, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें अव्ययीभाव समास है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, तो दोस्तों तत्सम शब्द कौन सा है इसमें, इसमें अनायास जो शब्द है ये दोस्तों तत्सम शब्द है। आगे देखिए बीमार शब्द के सही पर्यायवाची हैं, तो बीमार शब्द के सही पर्यायवाची है अस्वस्थ, रुग्ण और व्याधिग्रस्त। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर सत्तावन नंबर का प्रश्न है, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें स्पष्ट जो शब्द है ये शुद्ध शब्द है। आगे देखिए अपने विचारों को प्रकट करने के लिए जिस माध्यम का सहारा लेते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे दोस्तों भाषा कहते हैं। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर भाषा। आगे देखिए निम्नलिखित में से एकार्थी शब्द नहीं है, दोस्तों एकार्थी एकार्थी शब्द नहीं है तो वो कौन सा नहीं है, तो दोस्तों स्वभाव है वो एकार्थी शब्द नहीं है। बिल्कुल शुद्ध आंसर की दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। आगे देखिए बीमारी के समय हमारे मुंह से हे राम की ध्वनि या दुख की अवस्था में कई बार ओ माँ निकल पड़ता है, रेखांकित शब्द है। दोस्तों ये रेखांकित शब्द है, ये क्या है दोस्तों, ये अवयव है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अवयव, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। अच्छे प्रश्न थे। अब देखिए आपको पता चल गया होगा बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में आपके कितने प्रश्न हैं वो सही हुए हैं। उसके बाद में हिंदी भाषा के अंदर आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं वो भी आपको पता चल गया होगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आगे हम अपन हैं वो संस्कृत, दोस्तों संस्कृत से संबंधित हैं वो प्रश्न यहाँ पर क्या करेंगे आ, करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे भाषा सेकंड संस्कृत से संबंधित प्रश्न है। यहाँ पर देखिए इकसठ नंबर का प्रश्न है। देखिए यहाँ पे 54 यानी कि चौवन इतिहास संख्या संस्कृत का तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तो ये हो जाएगा चतु पंचाशत है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए प्रातः छः पैंतालीस बजे है, ठीक है, प्रातः छः पैंतालीस वादने सूर्योदय भवति अस्मिन वाक्य रेखांकित समय अक्षर लिखन। तो दोस्तों इसको क्या लिखेंगे? इसको लिखेंगे पादोन सप्तवादने, पादोन सप्तवादने लिखेंगे। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए महेश्वर महेश्वर सूत्रेषु अश्वसवरासंति, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पंच। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर चौसठ नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए संस्कृतेन अनुवाद कुरुत, राइट आंसर हो जाएगा वो है तस्मात् गुरु विद्या पठती। देखिए यहाँ पर उस गुरु से विद्या पढ़ता है, इसका क्या हो जाएगा तस्मात् गुरु विद्या पठती। तो यहाँ पर इसका right answer B number option बिल्कुल सही। आगे देखिए एक आरस्य उच्चारण स्थान स्थानम अस्ति, तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसका? इसका हो जाएगा दोस्तों कंठ तालु, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही कंठ तालु। आगे देखिए सकारस्य उच्चारण स्थानम विद्यते, राइट आंसर हो जाएगा इसमें मुर्दा, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही मुर्दा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे वृक्षे फलानि संति वाक्यमिद भाववाच्य भवति, तो दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों वृक्षे फले भूयते, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए 68 नंबर प्रश्न है, देखिए वाक्यम संशोधित नरपात वसुधा याचते, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नृप वसुधा याचते हो जाएगा इसमें right answer D number option बिल्कुल सही। आगे देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है साहसे प्रतिवस्ती, तो दोस्तों यहाँ पे खाली स्थान में क्या आएगा, इसमें आएगा श्री प्रतिवस्ती आएगा, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए संस्कृतेन अनुवाद कुरु, तो दोस्तों संस्कृत में अनुवाद करना है, हम गुरु को नमस्कार करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों वयम गुरुम नरसिंहती, राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे सॉरी इसमें पहला गलत है, ठीक है, वयम गुरु नश्याम, ठीक है, वयम गुरु नश्याम हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए वर्ण वर्ण देखिए वर्ण समापनाय पद्धति कस्य विधे अपरम नाम वर्तते, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अक्षर विधे, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अक्षर विधे, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों इसमें देखिए मनोरंजनाय अनुवाचनाय श्रुत्वा पुनः कथयात कथनाय, दोस्तों यहाँ पर देखिए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों भाषण कौशल से, यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा भाषण कौशल से इसका राइट आंसर। आगे देखिए संस्कृत शिक्षण प्रस्तावना विषयो प्रस्थानम तुलना सामान्यकरण प्रयोगस्य कस्य विधे सोपनानि सन्ति। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देखिए हर बाटी हर बाटीय विधि। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, हर बाटीय विधि। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे श्लोकानाम सूत्राणाम गद्यानाम च कंठ स्त्रीकरणोपरि को विधि बलम ददाति। राइट आंसर हो जाएगा वो है परायण विधि। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, परायण विधि। आगे देखिए यहाँ पर संस्कृत भाषा शिक्षण से इंद्रियाणाम प्रयोगाधारणे दृश्य साधनम भवति। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पाठ्य पुस्तकम। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों इसमें कस्मिन्नपि कक्षा कक्षे कस्य प्रथमा निर्व्यात भवेत्। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें श्याम पट्ट से सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए छात्राणां छात्राणां ज्ञानस्य स्तर बुद्धि कौशलम कार्य शक्तिश्च कथम निश्चयन्ति। तो दोस्तों निश्चयते, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बताइए कौन सा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है परीक्षा, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे देखिए बिल्कुल शुद्ध आंसर की बता रहा हूं मैं आपको, सिर्फ स्कोर चेक करना है आपको कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। ठीक है, देखिए यहाँ पे रुचि नर्यंतम वैराग्यम इत्येते त्रय बिंदव कस्मिन् सिद्धांते प्रयुज्यते प्रयुज्यन्ते। तो दोस्तों इस, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है क्रियाशीलताया अभ्यास से चचिन्ते च सिद्धांते। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अष्टादश शताब्द्या अंत यावत् मौखिक परीक्षा एवं कस्य प्राचीनतम साधने साधन त्वेन आसन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मूल्यांकन से right answer A number option. अस्सी नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सलाहका परीक्षा छात्र से मूल्यांकन करोति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों तीव्र बुद्धि। यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर इक्यासी नंबर का प्रश्न है, मेहता इत्यत्र का विभक्ति, मेहता इत्यत्र का विभक्ति बताइए दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तृतीया विभक्ति, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए ध्वजारोहणम इत्यत्र का संधि, ध्वजारोहण में दोस्तों ध्वज प्लस आरोहण यानी कि आरोहणम, तो दोस्तों इसमें दीर्घ संधि का प्रयोग हुआ है, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 83 नंबर प्रश्न, राष्ट्रगीतम इत्यत्र कै समास है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें तत्पुरुष समास है, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए प्रणमंती इत्यत्र कै लकार है, तो दोस्तों इसमें कौन सा लकार हो जाएगा, इसमें लट लकार हो जाएगा, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, लट लकार। आगे देखिए 85 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए गणमान्य राजनयिका सम्मिलिता भवंती, राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें बताइए। देखिए यहाँ पे अस्मिन वाक्य विशेषण पदम अस्ति, बताइए इस वाक्य में दोस्तों विशेषण पदन कौन, विशेषण सॉरी विशेष्य पद कौन सा है? तो वो है राजनायिका। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अपने को श्लोक के माध्यम से उत्तर देना था। देखिए अत्रेव इत्यत्र क संधि, दोस्तों अत्रेव इत्यत्र क संधि, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दो मात्रा दिख रही है तो वृद्धि संधि इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों यहाँ इसमें संगीत शास्त्र सरणिम इत्यत्र समास्य वर्तते, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है इसमें तत्पुरुष। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा तत्पुरुष। आगे देखिए 88 नंबर प्रश्न है, देखिए उपगताम इत्यत्र का प्रत्यय, इसका राइट आंसर हो जाएगा कत प्रत्यय। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अत्रेव कोकिल विंदित मनोयज्ञ कंठी अस्मिन श्लोके को अलंकार है। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वह है दोस्तों इसमें बताइए कौन सा, तो वो हो जाएगा दोस्तों इसमें देखिए व्यतिरेक अलंकार, तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अस्मिन श्लोक, अस्मिन श्लोके किम छंदे, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा देखिए इसमें वसंत तिलका छंदे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है वो दोस्तों इसमें बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर है वो अपन क्या करेंगे, अब सामाजिक अध्ययन के दोस्तों यहाँ पे प्रश्न है वो देखेंगे। ठीक है, देखिए दोस्तों यहाँ पे सामाजिक अध्ययन के साठ प्रश्न है वो यहाँ पे मैं आपको करवाने वाला हूँ। इक्यानवे से ये कुछ प्रश्न है वो साइंस के यहाँ पर आ चुके हैं। ठीक है, साइंस मैथ वालों के। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए नब्बे तक मैंने आपको करवा दिए, इक्यानवे नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए देखिए मेगस्थनीज ने मौर्य प्रशासन में सैनिक गतिविधियों के संचालन के लिए कितनी उप समितियों का उल्लेख किया है? दोस्तों कितनी उप समितियों का उल्लेख किया है? तो छह उप समितियों का उल्लेख किया है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए बानवे नंबर का प्रश्न है, गुप्त काल में ब्राह्मणों को जो भूमि दान दी जाती थी उसे क्या कहते थे? उसे दोस्तों कहते थे बताइए क्या? दोस्तों उसको कहते थे अग्रहार। क्या कहते थे? अग्रहार। यहाँ पर डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 93 नंबर प्रश्न है, चालुक्यों की राजधानी कौन सी थी? दोस्तों चालुक्यों की राजधानी है वो कौन सी थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा एहोल थी दोस्तों। ठीक है, एहोल। आगे देखिए ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर आने वाला पहला सुल्तान कौन था? वो था दोस्तों इसमें मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए 95 नंबर प्रश्न है, पोलज परती चाचर व बंजर भूमि के प्रकार किस काल से संबंधित हैं? दोस्तों ये बताइए कौन से काल से संबंधित है? तो ये मुगल काल से संबंधित है। D number option right answer. आगे देखिए अकबर की सुलेख की पसंदीदा शैली कौन सी थी? अकबर की सुलेख की पसंदीदा शैली कौन सी थी? तो वो थी दोस्तों नस्तलीक। राइट आंसर इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे द रिलीफ ऑफ लखनऊ नामक चित्र अठारह सौ सत्तावन के विषय में किसने बनाया? ये बनाया दोस्तों थॉमस जॉन बार्कर ने। राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए गुलामगिरी नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो दोस्तों बताइए कौन थे? तो वो थे ज्योतिराव फुले। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए परिवार कल्याण विषय भारत के संविधान की किस सूची में दिया गया है? तो दोस्तों ये दिया गया है कौन सी सूची में? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें ये ग्यारहवीं सूची में दिया गया है दोस्तों, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भारत के संविधान में संशोधन करने की शक्ति किसे प्राप्त है? तो दोस्तों संविधान में संशोधन करने की शक्ति है वो किसको प्राप्त है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों संसद को प्राप्त है ये। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए राजस्थान में विधिक सेवा दिवस दिवस कब मनाया जाता है? विधिक सेवा दिवस नौ नवंबर को मनाया जाता है, सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए एक सौ दो नंबर का प्रश्न है, भारत के संविधान की उद्देशिका में वर्णित शब्दों का सही अनुक्रम क्या है? वो है दोस्तों इसमें देखिए सही अनुक्रम है न्याय, स्वतंत्रता, समता, बंधुता। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों एक सौ तीन नंबर का प्रश्न है, भारत में लैंगिक अपराधों, भारत में दोस्तों लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम पोस्को कब लागू हुआ? दोस्तों ये दो हज़ार बारह में लागू हुआ था। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। एक सौ चार नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद इक्यावन क में दिए गए मूल कर्तव्य में शामिल नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों करों का भुगतान करे। ये दोस्तों इक्यावन क में, अनुच्छेद इक्यावन क में वर्णित नहीं है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर एक सौ पाँच नंबर का प्रश्न है, किस संविधान संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद का आकार निर्धारित किया गया है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इक्यानवे संविधान संशोधन के माध्यम से। ठीक है, तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए स्वीप संबंधित है। दोस्तों स्वीप है वो किससे संबंधित है? दोस्तों ये मतदाता जागरूकता कार्यक्रम से संबंधित है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। एक सौ सात नंबर प्रश्न है, दो राज्यों के मध्य विवाद उच्चतम न्यायालय के किस क्षेत्राधिकार का हिस्सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मौलिक क्षेत्राधिकार का हिस्सा है। ए नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए मूल संरचना का सिद्धांत है, न्यायपालिका ने किस वाद में प्रतिपादित किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों केशवानंद भारती में ये प्रतिपादित किया। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। एक सौ नौ नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों कौन सा कथन इसमें असत्य है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए शनि एक आंतरिक ग्रह है, ये दोस्तों इसमें गलत दे रखा है और यही अपना right answer C number option हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर एक सौ दस नंबर का प्रश्न है, जब दोस्तों जीरो डिग्री देशांतर रेखा, सुबह यानी कि जब जीरो डिग्री देशांतर पर सुबह के 10 बजे हैं तो 15 डिग्री पूर्वी देशांतर पर कितना समय होगा? तो दोस्तों कितना समय होगा? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इसमें एक एक डिग्री में चार मिनट होता है, ठीक है, तो 15 डिग्री में कितना मिनट होगा? तो 15 इंटू चार कर लीजिए, कितना होगा? 60 मिनट। तो 10 बजे में एक साठ मिनट और जोड़ दीजिए तो क्या हो जाएगा? 11 बजेंगे। तो दोस्तों इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भूपर्पट्टी के नीचे वह स्थान जहां भूकंपन आरंभ होता है कहलाता है। तो दोस्तों बताइए वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है उद्गम केंद्र। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भूकंप और ज्वालामुखी घटित होने का कारण है, तो दोस्तों वो क्या है? तो वो है अंतर्जनित बल। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सॉरी, इसमें देखिए अंतर्जनित एवं बहिर्जनित बल, ठीक है, यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए 113 नंबर का प्रश्न है, अगुलहास धारा कौन से महासागर में प्रवाहित होती है? तो दोस्तों कौन से महासागर में ये प्रवाहित होती है? तो ये हिंद महासागर में प्रवाहित होती है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले जनरल कौन थे? बताइए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले जनरल कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अलेक्जेंडर कनिंघम। यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 115 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए थेरी गाथा के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? थेरी गाथा के संबंध में कौन सा कथन है वो दोस्तों इसमें सत्य है, वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है, ठीक है। दोस्तों देखिए यह सुत पिटक का हिस्सा है, बिल्कुल सही है, ठीक है। इसमें भिक्षुणियों द्वारा रचित छंदों का संकलन किया गया है, बिल्कुल सही है। यह विनय विनय पिटक का हिस्सा नहीं है, यह दोस्तों सुत पिटक का हिस्सा हिस्सा है, तो इसमें तीसरा नंबर का गलत हो जाएगा। और देखिए इसमें महिलाओं के सामाजिक और आध्यात्मिक अनुभवों के बारे में अंतर्दृष्टि मिलती है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे एक दो चार है वो सही है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा मित्रों इसमें। देखिए वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे देखिए इसमें वर्धमान महावीर किस वंश से संबंधित थे? दोस्तों वर्धमान महावीर किस वंश से संबंधित थे? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, लिच्छवी वंश से संबंधित थे। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए सोलह महाजनपदों में मगध प्रथम क्यों था? सोलह महाजनपदों में मगध प्रथम क्यों था? राइट आंसर हो जाएगा, बताइए दोस्तों सोलह महाजनपदों में मगध प्रथम क्यों था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए खेती की उपज अच्छा होना, ठीक है, लोहे के खदानें होना, जंगली हाथों का जंगली हाथी का उपलब्ध होना। राइट आंसर इसमें उपरोक्त सभी हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए लोथल नामक हड़प्पा स्थल कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये गुजरात में है, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे बैरीगाजा प्राचीन भारत के कौन से बंदरगाह का यूनानी नाम था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भरूच का। राइट आंसर इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा भरूच। आगे देखिए 120 नंबर का प्रश्न है, देखिए चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख मिलता है, उनमें से वेलन वगाई का संबंध था। तो दोस्तों वेलन वगाई का जो संबंध था वो दोस्तों किससे था बताइए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गैर गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि से संबंधित है ये। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, सुमेलित करना है, निम्न को सुमेलित कीजिए। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए दोस्तों, देखिए ऊंट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? बीकानेर में, मरु महोत्सव जैसलमेर में, पतंग महोत्सव जैसलमेर जयपुर में और मेवाड़ उत्सव उदयपुर में। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा बी ए डी सी, इसका राइट आंसर यानी कि A number option right answer. आगे देखिए 122 नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? दोस्तों कौन सा कथन है वो इसमें असत्य है? यहाँ पर देखिए राजस्थान का कल्पवृक्ष दोस्तों यहाँ पे रोएडा दे रखा है जो कि गलत है, खेजड़ी है राजस्थान का कल्पवृक्ष। बाकी इसमें तीनों कथन है वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए 123 नंबर का प्रश्न है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, देखिए लूणी, जोजड़ी, माई, बाणगंगा, ठीक है, बनास, मेनाल, चंबल, पार्वती। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों माही बाणगंगा, ठीक है। ये बाणगंगा है, ये माही की सहायक नदी नहीं है। बाकी इसमें सबकी बनास की सहायक नदी मेनाल, चंबल की सहायक नदी पार्वती, लूणी की सहायक नदी जोजड़ी है। तो यहाँ पर C number option right answer हो जाएगा। 124 नंबर प्रश्न है, अजमेर के पास स्थित पुष्कर में वराह मंदिर का निर्माण किसने करवाया? दोस्तों वराह वराह मंदिर का निर्माण है वो दोस्तों अर्णोराज ने करवाया था। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, अर्णोराज ने। आगे देखिए 125 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय सिरोही रियासत का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? दोस्तों सिरोही रियासत का पॉलिटिकल एजेंट था कौन था? तो वो था दोस्तों ईडन। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन है वो सॉरी पॉलिटिकल एजेंट सिरोही रियासत का पूछा है, ठीक है। तो J D Hall, J D Hall इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जे डी होल इसका मित्रों राइट आंसर हो जाएगा, याद रखना जे डी होल, ठीक है। आगे देखिए इसमें 126 नंबर का प्रश्न है, मोतीलाल तेजावत किस गांव के निवासी थे? दोस्तों मोतीलाल तेजावत है ये कोलियारी गांव के निवासी थे। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। 127 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए उन्नीस सौ सत्तासी का सूर्यमल मिश्रण पुरस्कार कन्हैयालाल सेठिया की किस साहित्यिक रचना को दिया गया? राइट आंसर हो जाएगा वो है शब्द को दिया गया। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। 128 नंबर प्रश्न है, हाथल गांव का संबंध राजस्थान के एकीकरण में से कौन सी रियासत से जुड़ा है? राइट आंसर हो जाएगा ये सिरोही रियासत से जुड़ा हुआ है दोस्तों, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे governor general Lord William Bentinck ने किस दुर्ग को दुनिया का दूसरा जिब, जिब्राल्टर कहा है? दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर कहा है। तो दोस्तों ये किसको कहा है? ये दोस्तों तारागढ़ को कहा है, ठीक है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, तारागढ़ को। आगे देखिए यहाँ पर आदिवासियों का कुंभ है कौन से मेले को कहा जाता है? तो दोस्तों बेणेश्वर मेला को कहा जाता है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही।
आगे देखिए इसमें थमणियों, थेडियो, आड़, ठुस्सी नामक आभूषण महिलाओं द्वारा कहाँ पहने जाते हैं? तो दोस्तों ये महिलाओं द्वारा ये कहाँ पर पहने जाते हैं? तो ये कंठ में यानी कि गले में पहने जाते हैं ये। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, Maharaja school of arts and crafts की स्थापना राजस्थानी शासक ने कहाँ, राजस्थानी शासक द्वारा करवाई गई थी? दोस्तों ये देखिए कौन से शासक के द्वारा ये करवाई गई थी? राइट आंसर हो जाएगा सवाई राम सिंह के द्वारा। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे देखिए, वालर नृत्य किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों ये वालर नृत्य है ये किसके द्वारा करवाया जा, किया जाता है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें ये देखिए आदिवासियों का नृत्य है ये, ठीक है, गरासिया जनजाति का, और ये स्त्री व पुरुष जाति का ये नृत्य है, ठीक है, दोनों के द्वारा ये किया जाता है। यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 134 नंबर का प्रश्न है, निम्न में से किस उद्देश्य की संप्राप्ति पर विद्यार्थी किसी मानचित्र में अंकित अशुद्धियों को सही कर सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बोध का विकास। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बोध का विकास। आगे देखिए, शिक्षा नई पीढ़ी के सामाजिकरण के अतिरिक्त कुछ नहीं है, ये कथन कहा गया है। तो दोस्तों ये कथन कहा गया है दुर्खीम का। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, दुर्खीम। 136 नंबर प्रश्न है, model of understanding level of teaching को इस नाम से भी जाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बताइए किस नाम से जाना जाता है इसको, बताइए। ये प्रश्न भी अच्छा प्रश्न है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर देखिए, model of understanding level of teaching को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मॉरिसन मॉडल के नाम से। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से बेंजामिन ब्लूम के संज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित है कौन सा शिक्षण उद्देश्य नहीं है? तो दोस्तों वो है इसमें अधिग्रहण नहीं है। यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए जो जो टिक लगाए हैं वो आपको पता चल भी रहा होगा कि आपके कौन कौन से प्रश्न सही है। आगे देखिए इसमें अनुदेशन तकनीक की प्रकृति के अनुसार प्रायोजना विधि संबंधित है। तो दोस्तों ये संबंधित है टी एल आई ई यानी कि इंटरेटिव प्रक्रिया अनुदेशन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों इसमें एक सौ उनचालीस नंबर प्रश्न है, देखिए मूल्यांकन एवं मापन के संबंध का निर्धारण करने के लिए किस सूत्र किस सूत्र द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मूल्यांकन बराबर मापन प्लस मूल्य निर्धारण है। तो यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा।
देखिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और भी मैं रीट भर्ती परीक्षा के लिए, मुख्य परीक्षा के लिए model paper plus second grade और फर्स्ट ग्रेड इनके भी दोस्तों मॉडल पेपर और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की जो सीरीज है वो शुरू की जाएगी जल्दी। आगे देखिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। निम्न में से कौन सा पद प्रायोजना विधि का भाग नहीं है? तो प्रायोजना विधि का भाग कौन सा नहीं है? तो वो है दोस्तों सूचना का विश्लेषण करना। तो यहाँ पर C number option right answer. 141 number का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के मूल्यांकन में सॉरी मूल्यांकन को निरंतर और व्यापक बनाने के अंतर्गत निम्न सुझाव नहीं है। तो दोस्तों वो है प्रश्न पत्र निर्माण में अध्यापकों को गहन प्रशिक्षण की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 142 नंबर का प्रश्न है, देखिए कक्षा शिक्षण में तुलनात्मक अध्ययन के लिए उपयोगी होता है। तो क्या उपयोगी होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो होता है ग्राफ है, उपयोगी होता है। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 143 नंबर प्रश्न है, प्राचीन एवं वर्तमान काल की संस्कृति एवं लोक जीवन का छात्र प्रत्यक्ष रूप से ज्ञान प्राप्त करता है वह है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है भ्रमण संग्रहालय अवलोकन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 144 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए उत्तर भारतीय मैदान में बाढ़ निर्मित नए युवा निक्षेपों को जाना जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये खादर के नाम से जाना जाता है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर भारत में बहुतायत से पाए जाने वाले वन कौन सा है? तो वो है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। ठीक है, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे आ, कौन सी फसल को सुनहरा रेशा के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों सुनहरा रेशा के नाम से कौन सी फसल को जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा जूट को जाना जाता है दोस्तों सुनहरा रेशा के नाम से। आगे देखिए यहाँ पर धात्विक खनिज युग्म है, धात्विक खनिज युग्म है तो वो कौन सा है बताइए दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है मैग्नीज और तांबा। ये दोस्तों यहाँ पर मैग्नीज तांबा इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही। 148 नंबर प्रश्न है, विश्व में सबसे अधिक बिकने वाली कैंसर रोधी औषधि भारत में कौन से पौधे से प्राप्त होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बताइए कौन से पौधे से प्राप्त होती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों हिमालयन या के द्वारा। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान के शुष्क व अर्धशुष्क क्षेत्रों में पालर पानी शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता है? तो दोस्तों ये प्रयुक्त होता है वर्षा जल के लिए ये पालर पानी शब्द का प्रयोग होता है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे राजस्थान के कौन से जिले में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित किया गया है? दोस्तों ये कहाँ पर किया गया है बताइए। तो दोस्तों इसका जो देखिए सबसे बड़ा सोलर पार्क, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जोधपुर, इसमें राइट आंसर जोधपुर में स्थापित किया गया है ये, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। ये दोस्तों मैंने आपको जो 24 तारीख का जो पेपर लगा था प्रथम पार पारी के अंदर, उसके पेपर की मैंने आपको ये आंसर की बताई है। प्रश्न कैसे लगे और कितने नंबर आने की आपकी संभावना है कमेंट में ज़रूर बताएं। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।